public tv आपकी आवाज़। जामिया मिलिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बजट कम करने पर सरकार पर निशाना साधते हुए डॉक्टर एस टी हसन ने कहा कि मौलाना आजाद और स्कॉलरशिप खत्म करने पर सरकार की मुस्लिमों के प्रति मंशा पर उन्होंने सवाल उठाए हैं। केंद्र सरकार की विकसित भारत संकल्प यात्रा पर भड़के सपा सांसद ने चुनावी एजेंडा बताया है। उन्होंने कहा कि 10 सालों में रूटीन के काम हुए, इस पर भी अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। उन्होंने कहा कि महुआ मोइत्रा के समर्थन में समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर एस टी हसन उनके समर्थन में आ गए हैं।
मैंने पार्लियामेंट के अंदर ये सवाल रखा है और इस बात को कहा है कि क्योंकि एक ट्राइबल यूनिवर्सिटी का बिल आया था जिसके ऊपर हम बोल रहे थे कि हमें एतराज़ नहीं है कि यूनिवर्सिटीज़ बने और हम तो ये चाहते हैं हर दो मंडल में एक यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी बने, समाजवादी पार्टी उसके पक्षधर है, लेकिन जो यूनिवर्सिटीज़ बनी हुई हैं उसके साथ आप क्या कर रहे हैं? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया का बजट 2015 से और आज की तारीख में 15% कम कर दिया गया, तो जबकि और यूनिवर्सिटीज़ का बढ़ा दिया गया। हमें बढ़ाने पे एतराज़ नहीं है, हमें कम करने पे एतराज़ है। ये प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज़ हैं और यहाँ से रिसर्च वर्क बहुत ज़बरदस्त हो रहे हैं। यहाँ पे ऑल ओवर ओवरऑल डेवलपमेंट बच्चों का किया जा रहा है, स्पोर्ट्स में किया जा रहा है। तो इन यूनिवर्सिटी का बजट क्यों कम किए गए? और जो बच्चों को स्कॉलरशिप दिए जाते थे मुस्लिम बच्चों को, जिसे मौलाना आज़ाद स्कॉलरशिप है, उसे ख़त्म कर दिया गया। मेरिट कम मीन्स स्कॉलरशिप था जो रिसर्च स्कॉलर्स को दिया जाता था अल्पसंख्यक लोगों को, उसे आपने ख़त्म कर दिया गया, कर दिया। तो आखिर मंशा क्या है, चाहते क्या हैं? एक तरफ तो सबका साथ सबका विकास की बात हो रही है, दूसरी तरफ ज़मीनी हकीकतें ये हैं जो हमने बताई। तो हमने इसी लेके पार्लियामेंट में चर्चा करी है।
इसका चुनाव है उससे पहले
सब चुनाव के ही एजेंडे हैं ये, विकसित भारत तो ये भारत वो भारत। अरे दस साल में हिंदुस्तान कुछ ना कुछ तो आगे बढ़ता ही, वो एक रूटीन सी बातें हैं, रूटीन सा विकास हुआ है। जब हमने आज़ादी हमें मिली थी उस वक्त हम कहाँ थे? उस वक्त हमारे पास गाड़ियाँ कितनी थी, हमारे पास उस वक्त अपनी रक्षा का सामान कितना था और हज कितना है। तो ये तो एक रूटीन चीज़ें हैं जो होती हैं, लेकिन इसी इसी पे अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। हाँ, कोई स्पेशल काम होता तो आप दिखा गिनाइए कि हमने स्पेशल काम करा जो पहले कभी नहीं हुआ।
दानिश अली को बसपा से निकाल दिया गया है।
अभी हाल ही का ये
देखिए, ये उनका पार्टी का इंटरनल मैटर है, इसके बारे में मैं क्या कह सकता हूँ, ना मैं जानता।
महुआ मोइत्रा के बारे में आप किस तरह से देखते हैं? उनको उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है।
देखिए, महुआ मोइत्रा के साथ नाइंसाफ़ी हुई, जो क्राइम उसने करा नहीं उसकी सज़ा उसको मिल गई। क्या कहीं से काला धन का सबूत मिला? पैसे का सबूत मिला कि इन्होंने पैसे लेके करा? कहीं से उन गिफ्ट का सबूत मिला जो उससे दी गई हो? या सबूत ही नहीं मिला और बहुत जल्दबाजी में, क्योंकि वो हमेशा अडानी के ऊपर सवाल करती थी और उनका पासवर्ड और कहीं और इस्तेमाल कर लिया गया, तो वो इतना बड़ा क्राइम नहीं था। कुछ क्वेश्चन तो उन्होंने कर ही करे।
राज्यसभा
अब आज अगर मेरे पास आप आते हैं कि सांसद जी मुझे ये परेशानी है, मेरे क्षेत्र में ये परेशानी है, और मैं इस पार्लियामेंट में उठा देता हूँ और आप मुझे उठाने के बाद आप मुझे एक मिठाई का डिब्बा दे जाएं तो मेरी भी सदस्यता रद्द हो जाएगी।
कांग्रेस के राज्यसभा सांसद हैं, उनके घर से जो है 200 करोड़ से अधिक की संपत्ति मिली है और आज बीजेपी ने भी काला धन को लेकर के भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए प्रदर्शन कराया पूरे यूपी के अंदर।
देखिए, जिसने जो अपराध करा है उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। वो सुना है बहुत बड़े शराब माफिया हैं, इस इसमें कांग्रेस या किसी बीजेपी का सवाल नहीं है। सवाल इस बात का है कि उस उस धन के ऊपर टैक्स क्यों नहीं दिया गया, टैक्स चोरी हुई और उसकी जो सजाएं हैं वो उन्हें भी मिलनी चाहिए।
आज बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने पूरे प्रदेश में प्रदर्शन करवाए हैं। उसके साथ ही उन्होंने इंडिया गठबंधन को कहा है कि भ्रष्टाचार करने वाला ये पूरा गठबंधन है, वो भ्रष्टाचारी कर रहे हैं पूरे गठबंधन।
देखिए, एक एक इंडिविजुअल आदमी जो अपनी काली कमाई कर रहा है, टैक्स नहीं दे रहा है, उसका पार्टी से क्या लेना देना? हाँ, अगर कोई भ्रष्टाचार कर रहा है और सरकार उसे सेव कर रही है, उसको बचा रही है, तो वो कहने लायक बात ही है। मेरा इशारा आप समझ रहे होंगे।
public tv आपकी आवाज़।